बीते कुछ दिनों से आपने भी नोटिस किया होगा कि कुछ ऐसे आर्टिकल्स आ रहे हैं जिससे Shehnaaz की ट्रोलिंग और भी ज़्यादा होती चली जा रही है। ये कोई नई बात नहीं है यार, Shehnaaz पर ट्रोलिंग हमेशा ही होती है सोशल media पर, और जब बातें Shehnaaz और SidNaaz से जुड़ जाती हैं तो ये चीज़ें और भी ज़्यादा होने लग पड़ती है। कई बार इस पर हमने वीडियोस बनाकर अपडेट दी है, लेकिन बीते कुछ दिनों से ना जो article आ रहे हैं वो Shehnaaz और Raghav के रिश्ते को लेकर आ रहे हैं, उनकी डेटिंग को लेकर आ रहे हैं। हमने बीते दिनों काफ़ी इस पर बात कर ली है, तो हमने ज़रूरी नहीं समझा था कि इस article पे हमें फिर से बात करनी चाहिए या इस टॉपिक पर फिर से बात करनी चाहिए, लेकिन हमारे पास बहुत सारे डीएम आ रहे हैं, फैंस के भी, न्यूट्रल ऑडियंस के भी, और जो डेली हमारे व्यूअर्स हैं उनके भी। वो चाहते हैं कि इस टॉपिक पर खुलकर बात हो, क्योंकि कुछ लोगों का ये मानना है कि जब Raghav और Shehnaaz की कोई बात आती है तो हम उस पर चुप्पी साध लेते हैं, हम उस पर वीडियोज़ नहीं बनाते या अपडेट नहीं देते, जबकि हम हमेशा ही हर बात पर नज़र रखते हैं। Shehnaaz से रिलेटेड हर टॉपिक को हम डिस्कस करते हैं, वो किस तरह से आगे बढ़ रही है, उनके प्रोजेक्ट को लेकर जो भी अपडेट आती हैं सब कुछ हम फैंस के साथ शेयर करते हैं। तो लोगों का ये कहना है या फिर हमारे व्यूअर्स ये चाहते हैं कि इस टॉपिक पर भी बात हो, तो गाइज इस टॉपिक पर बात होगी, ज़रूर होगी। आप में अगर हिम्मत है तो इस टॉपिक को पूरा सुनिएगा, समझिएगा और हमारी इस वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। हिम्मत आप में होनी चाहिए। हमने तो हिम्मत है Shehnaaz को हर बार हर चीज के लिए सपोर्ट करने की, उन्हें आगे लेकर आने की, लेकिन सच सुनने की हिम्मत अगर आप में है तो आप इस वीडियो को एंड तक देखिएगा। लेकिन उससे पहले चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकन को भी जरूर प्रेस कीजिए। ट्रोलिंग होना तो सोशल media पर आम बात है, इसमें कोई नई बात तो है नहीं। और जब ये बातें Shehnaaz से जुड़ जाती हैं तो ये बातें और भी ज़्यादा बड़ी हो जाती हैं। वो कहते हैं ना कि जिस जो जितना फेमस, जो जिसका जितना नाम, उसकी ट्रोलिंग उतनी ही ज़्यादा होती है। तो ये चीज़ें तो फैंस को समझ में आ जानी चाहिए यार कि क्या होता है, किस तरह होता है, क्यों होता है। और अभी बीते दिनों से आप देख रहे होंगे कि Shehnaaz और Raghav पर कई सारे article अचानक आने लगे, अचानक से आने लगे। इन दोनों की खबरें या फिर इन दोनों की डेटिंग की खबरें बहुत टाइम से आ रही हैं। कब से आ रही हैं ये भी मैं आपको बता देती हूँ। ये खबरें आ रही हैं जब से Shehnaaz का डेब्यू हुआ था बॉलीवुड में किसी का भाई किसी की जान मूवी के साथ, तब से इन दोनों के डेटिंग की खबरों को वायरल किया जाने लगा, क्योंकि इन दोनों को ना love इंटरेस्ट बताया गया था इस मूवी में, या फिर यूं कह सकते हैं कि एज अ पेयर ये लोग इस मूवी में कास्ट किए गए थे। तो वो चीजें सिर्फ मूवी के लिए थी। मूवी के प्रमोशन का एक तरीका होता है यार कि दो लोगों में डेटिंग की अफवाहें उड़ाई जाती हैं, तो वो एक तरीका था मूवी को प्रमोट करने का। और तब से लेकर अब तक यार मूवी आ चुकी है, आके जा चुकी है भाई, Shehnaaz उस चीज से बहुत आगे बढ़ चुकी हैं, लेकिन आज तक भी वही खबरें वही खबरें रिपीट पर चलती आ रही हैं। हालांकि media ने इस पर कभी कोई article ऐसे छापे नहीं, लेकिन फैंस के जरिए या फिर फैंस के थ्रू या फिर जो लोग इस पेयर को पसंद करते हैं उनके थ्रू, हेटर्स के थ्रू ये चीजें लगातार सामने आ रही थी। एंड हम भी इन चीजों को हमेशा मुंह तोड़ जवाब देते आए हैं, जिस तरह से सबूत सामने आते हैं आप सबके सामने पेश करते हैं। लेकिन अभी रिसेंटली ऐसा क्या हो गया कि हर media के बड़े पेज ने इन दोनों की डेटिंग की खबरें देना स्टार्ट कर दिया। और अगर आप article खोल कर देखेंगे ना गाइस, तो ये एक आपको स्पैम article जरूर नजर आ जाएगा। मतलब सब कुछ सेम, एक एक लाइन आपको सेम नजर आ जाएगी। मतलब ये तो वही है कि पीआर एक्टिविटी है गाइस, जो कि साफ साफ नजर आती है। अगर media अपने तरीके से छानबीन करती है और article लगाती है तो कुछ ना कुछ पॉइंट्स ऊपर नीचे होते हैं या फिर लैंग्वेज में फर्क आ जाता है। लेकिन जब पीआर एक्टिविटी होती है ना गाइस, तो लैंग्वेज से लेके एक एक अक्षर बिल्कुल सेम होता है और उसी से साफ पता चल जाता है भाई ये तो स्पैम करने की कोशिश की जा रही है या फिर पीआर एक्टिविटी करने की कोशिश जा रही है। मतलब एक article लिखा गया और उसे media के हर पेज पर बंटवा दिया गया और उन लोगों ने एज it is उस article को छाप दिया। अब ये किसकी तरफ से हो रहा है शायद मुझे बताने की जरूरत नहीं है। बस वही है ना कि Shehnaaz के नाम से फुटेज चाहिए। अभी आप जानते हैं कि यार Raghav को अभी कोई प्रोजेक्ट आ रहा है तो उन्हें Shehnaaz के नाम से एंगेजमेंट चाहिए, Shehnaaz के नाम से उन्हें फुटेज चाहिए और वो इस चीज को यूज कर रहे हैं। बड़ी सिंपल सी बात है यार। और Shehnaaz के लिए भी ये काम करेगा क्योंकि Shehnaaz के अभी अभी प्रोजेक्ट आने वाला है, तो नेगेटिविटी Shehnaaz के लिए बढ़ाना है, उनके फैंस को तोड़ना है, shehnaazians SidNaazians का बंटवारा कर देना। जो फैंस का सपोर्ट Shehnaaz के लिए मिलता है ना, उनके प्रोजेक्ट पर जो वो सपोर्ट आता है, उन चीज़ों से बहुत लोगों को प्रॉब्लम है गाइस। तो बहुत सारे लोग मिलकर इस चीज़ का फायदा उठाते हैं, फैंस को तोड़ना चाहते हैं, फैंडम में फूट डालना चाहते हैं और वो इस तरीके के आर्टिकल्स छपवाते हैं। ये साफ साफ पीआर एक्टिविटी है गाइस। और एक ये पिक्चर जिस पर तो इतना बवाल हुआ पड़ा है ना, दोनों के कपड़े मैच हो रहे हैं, सेम ब्रांड की शर्ट है, सेम टू सेम शर्ट लग रही है। तो गाइस ब्लैक और वाइट शर्ट तो सबकी वार्डरोब में होती है, आप भी अपना वार्डरोब चेक कर लीजिए, आपके पास भी ब्लैक और वाइट कलर की शर्ट तो होगी ही, ये तो बहुत कॉमन सी बात है यार। और शर्ट मीन्स शर्ट सेम ही दिखती है, तो यहाँ पर मैच कहाँ ही हो रहा है यार, कोई मैच हो ही नहीं रहा। लेकिन लोगों को बस वो बनाना है, वो इतना मिक्स एंड मैच करते हैं। कई बार एडिट पिक्चर्स को हमारे पास डीएम के जरिए या इस तरीके से भेजा जाता है कि आप देखो मैम इस पे वीडियो बनाओ। कई चीज़ों को हम इग्नोर कर देते हैं, लेकिन इस article पर हमें बात करना ज़रूरी था। और इस तरह से जो मैचिंग और एडिटेड पिक्चर्स होते हैं उन पर कई बार हम आपका खुलासा कर देते हैं, कई बार सबूतों के साथ आपको बता देते हैं कि किस तरह से एडिट की जाती हैं पिक्चर्स और Shehnaaz के लिए ट्रोलिंग और भी ज्यादा बढ़ा दी जाती है। और आपने एक चीज तो नोटिस की होगी कि ये चीजें तब बहुत ज़्यादा बढ़ जाती हैं जब Shehnaaz का कोई न्यू प्रोजेक्ट आने वाला होता है और जब देखते हैं कि यार Shehnaaz बहुत आगे बढ़ रही हैं। यार लोगों की जेलेसी देखिए आप, उनको ये चीज़ सहन नहीं होती कि एक आउटसाइडर लड़की आकर अपनी मेहनत और टैलेंट के दम पर इस मकाम तक पहुंच चुकी है, इतने सारे बिग ब्रांड्स के साथ उनकी डील होती है, इतने सारे ब्रांड्स के लिए वो ब्रांड एम्बेसडर बन चुकी हैं, कई सारे एड वीडियोस कर चुकी हैं, म्यूजिक वीडियोस कर चुकी हैं, बॉलीवुड की मूवीज वो कर रही हैं, कितने सारे डिजाइनर्स के साथ वो काम कर चुकी हैं, फैशन शोज कर रही हैं और कितने सारे आउट ऑफ इंडिया उनके शोज होने वाले हैं आगे और हो भी चुके हैं। तो इतना सारा काम जब एक लड़की जो कि आउटसाइडर है वो आके कर रही है, तो लोग जब उनके लेवल तक पहुंच नहीं पाते ना, तो वो बस क्या करते हैं, उन्हें डाउन करने की कोशिशें करते हैं, उनके लिए ट्रोलिंग बढ़ाने की कोशिशें करते हैं और इस तरीके के आर्टिकल्स को छपवाने की कोशिश करते हैं। नहीं तो आप ही सोचिए ना कि इतने सारे आर्टिकल्स एक साथ क्यों आएंगे, वो भी इतने पुराने पिक्चर्स को लेके, जो रील वीडियो Shehnaaz और Raghav का और साथ में सिद्धार्थ का एक साथ आया था उनकी मूवी को लेकर, मूवी के सॉन्ग को वो प्रमोट कर रहे थे, उसको लेकर रील वीडियो आया, तो उन्हीं की पिक्चर्स को यहाँ पर लगाकर और आर्टिकल्स छपवाने का क्या मतलब है, क्योंकि इनके पास कुछ और है नहीं। वो एक रील वीडियो है जो प्रमोशन के टाइम का था, उसी को तोड़ मरोड़ कर वो इस तरीके से पेश कर रहे हैं गाइस, सिर्फ और सिर्फ Shehnaaz को डाउन करने के लिए और किसी और का जो प्रोजेक्ट आ रहा है उसको हाइप में लाने के लिए। आप समझो गाइस, ये सारी चीजें इंडस्ट्री में होती हैं, ये आम बात है। बस वही है, फैंस जो Shehnaaz से इतना दिल से कनेक्टेड है ना, उन वो इन बातों से हर्ट हो जाते हैं। तो आपको किसी भी बात पे बिलीव नहीं करना है यार, जो बातें हम बता रहे हैं, हम जो अपडेट दे रहे हैं, हम जो सपोर्ट कर रहे हैं Shehnaaz को, आप उसी पर बिलीव करिए और Shehnaaz को हमेशा सपोर्ट करिए। बाकी इन सारी बातों के साथ एक बात हम और कहना चाहेंगे कि shehnaazgill को किसके साथ आगे बढ़ना है लाइफ में, कैसे आगे बढ़ना है, इस बात का फैसला सिर्फ और सिर्फ Shehnaaz लेंगी। किसी को भी, किसी को भी इस मामले में बोलने का हक नहीं है, ना तो फैंस ना तो ट्रोलर्स, कोई भी ये हक नहीं रखते कि Shehnaaz की पर्सनल लाइफ पर जाकर कमेंट करें। ये उनका अपना फैसला है, लाइफ में उन्हें आगे बढ़ना है, डेफिनेटली आगे बढ़ना है, तो ये फैसला और ये हक Shehnaaz का है, तो उन्हें लेने दो यार। उन्हें किसके साथ दोस्ती रखनी है, किसके साथ घूमना फिरना है, किस तरह से आगे बढ़ना है, ये उनकी पर्सनल लाइफ है, इसमें किसी को कमेंटबाजी करने की कोई जरूरत है नहीं। बाकी Shehnaaz का जब मन होगा, वो जब जो भी बताएंगी, हमें उन्हें सपोर्ट करना है। हम बिल्कुल भी किसी भी मामले में अगेंस्ट नहीं हो सकते, क्योंकि हम फैंस हैं, उन्हें सपोर्ट करना हमारा काम है। Shehnaaz जो भी फैसला लेंगी, हम सबका पूरा पूरा सपोर्ट Shehnaaz के साथ होगा, लेकिन वो फैसला Shehnaaz का होना चाहिए, वो जो भी बताएंगी हम उस पर बिलीव करेंगे। इस तरीके के किसी article पर बिलीव फैंस कभी भी नहीं करेंगे। तो यस गाइज, ये है वो टॉपिक जिस पर आप सभी वीडियो चाहते थे एंड I hope कि हमने सभी के डाउट्स को क्लियर किया है। पूरा का पूरा जो article है उस पर पूरी सफाई देने की कोशिश की है। Shehnaaz को सपोर्ट जिस तरह से हम सभी कर रहे हैं वो चीजें भी आप तक हमने पहुंचाई हैं। आपका इस पर क्या है कहना, कमेंट में आकर जरूर बताएं। वीडियो को लाइक करके ज्यादा से ज्यादा शेयर करें ताकि सभी फैंस तक ये सारी बातें पहुंच सकें।
और कमेंट में आकर ज़रूर बताइए प्लीज़ कि आपका क्या पॉइंट ऑफ व्यू है। हम आपके कमेंट्स का इंतज़ार करते हैं। बाकी चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दें हर लेटेस्ट अपडेट पाने के लिए। Thank you guys.